नमस्ते everyone. So today we will talk about five immunity boosting food. क्योंकि विंटर्स आ चुकी है तो सबको समझना है कि अपनी इम्यूनिटी को किस तरह से स्ट्रॉन्ग रख सकते हैं। हमारी नेचर ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बहुत सारे fruits और vegetables दिए हैं। तो आइए उनमें से कुछ ऐसी चीज़ों को हम सेलेक्ट करते हैं और अपने डेली रूटीन में लाते हैं जिनसे हम अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं। टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी एक ऐसा हमारा नेचर का दिया हुआ प्रोडक्ट है जिसे आप सब्जियों में भी इस्तेमाल करते हैं और आप spices के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं और आप हीलिंग प्रोसेस के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। तो अगर आप उसे अपने रूटीन में इस्तेमाल करते हैं या दूध में हल्दी मिलाते हैं या आप अपने खाने में हल्दी का बहुत अच्छे से घर की पिसी हुई फ्रेश हल्दी या फिर आप किसी अच्छी कंपनी की हल्दी इस्तेमाल करते हैं तो वो आपकी इम्यूनिटी को बूस्टअप करने में हेल्प करती है। Otherwise you can go for the raw haldi also which is easily available in the local market. Second, ginger और गार्लिक। जिंजर और गार्लिक जो हम बहुत अच्छे से अपने खाने में या रॉ फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं, तो आप चाहे वो अदरक को आप चाय में डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं, आप सब्जियों में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप रॉ शहद में मिलाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप गार्लिक को खाली पेट भी ले सकते हैं जो आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी हेल्प करेगा। और इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए हम जिंजर और गार्लिक जो हमारी नेचर बहुत आसानी से हमें दे देती है हर सीज़न में, तो हम उसे अगर अपने डेली रूटीन में, चाहे हम खाली पेट हम जिंजर और गार्लिक को लेते हैं, शहद में मिला के लेते हैं, चाहे हम अदरक को चाय में डालें और या फिर हम सब्जियों में डालें और या फिर हम शहद के साथ मिला के रखें, तो किसी भी फॉर्म में अगर हम इन चीज़ों को यूज़ करते हैं तो हमारी इम्यूनिटी बूस्टअप होती है। फिर आते हैं ड्राई fruits. ड्राई fruits जो कि हम ट्रेडिशनली भी सर्दियों में हमारा इंटेक ज़्यादा होती है, हमारी कैलोरिक रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, हमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मिलते हैं जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करने में हेल्प करता है। इसमें विटामिन ई भी बहुत अच्छी मात्रा में होता है। तो अगर आप डायबिटिक नहीं हैं, अगर आप ओबेसिटी का शिकार नहीं हैं और आप अपने आइडियल बॉडी वेट को मेंटेन करते हैं, तो आप ड्राई fruits का इंटेक स्पेशली आप पिस्टेशोज़ या फिर ऑलमंड्स या फिर वॉलनट्स अगर आप यूज़ करते हैं तो ये आपकी इम्यूनिटी को और बूस्टअप करने में हेल्प करेगा। But make sure if you are diabetic और obese, so cut down the intake. Winters आते ही हमें बहुत सारे सिट्रस fruits हमारे लोकल मार्केट में हमारे आसपास मिलने लगते हैं। वो इसलिए कि हमारी नेचर ने हमें बहुत खूबसूरती से सिट्रस fruits हमें विंटर्स में दिए हैं ताकि हमारी जो इम्यूनिटी अगर थोड़ी सी भी कॉम्प्रोमाइज़ होती है तो सिट्रस फ्रूट के ज़रिए हम बहुत अच्छी मात्रा में लेकर विटामिन सी मिल सकता है हमें, जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करता है। सिट्रस fruits में जैसे कि जितने भी आपके संतरा है, मौसमी है या नींबू है, टमाटर है, जो कि हर सीज़न में अवेलेबल रहते हैं, तो ऐसे फलों का आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। Guava is a richest source of vitamin C.
जो कि आपकी इम्यूनिटी को और बूस्टअप करता है। तो आप ऐसे fruits को जितना ज़्यादा लेंगे उतना ज़्यादा आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। इसके अलावा हम बात करते हैं जो हमारी नेचर ने हम सबको बहुत आसानी से और बहुत इजीली अवेलेबल करा रखा है, वो है कलरफुल हमारी वेजिटेबल, जैसे कि गाजर, जैसे चुकंदर, जैसे गोभी, जैसे मटर, जैसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल। इन सब चीज़ों में जितने भी कलरफुल fruits vegetables होते हैं, इसमें विटामिन ए, अगर सी अच्छा होता है तो विटामिन ए भी बहुत अच्छा होता है, जो कि हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करता है। तो इन जस्ट अगर हम अपनी डाइट में बहुत अच्छी मात्रा में टर्मरिक यानी कि हल्दी यूज़ करते हैं, अगर हम बहुत अच्छे से सिट्रस fruits और vegetables को इस्तेमाल करते हैं, ड्राई fruits का इंटेक अच्छा रखते हैं, अनियन गार्लिक को अगर हम रेगुलराइज करते हैं अपनी डाइट में, so we can boost up our immunity. Thank you so much.